क्या लग रहा है काराकाट जो क्षेत्र है वो आसान लग रहा है pawan singh जी के लिए या फिर उपेंद्र कुशवाहा जी वहाँ बाजी पलट देंगे?
नहीं, ऐसा नहीं है। वहाँ फाइट तो होगी, इसमें कहीं से अगर जातिगत समीकरण के अनुसार देखें तो फाइट होगी, लेकिन pawan singh की फैन फ्लोइंग काराकाट में भी बहुत मजबूत है, इसमें से कहीं दो राय नहीं।
उपेंद्र कुशवाहा जी तो कहते हैं कि चलिए pawan singh जी अच्छा गाते हैं, सब कोई मानता है, जो कि Bhojpuri के स्टार हैं, पावर स्टार हैं, लेकिन कहा जाता है कि साइंस के स्टूडेंट से कॉमर्स का सवाल ना पूछें, या फिर कहा जाए कि कॉमर्स का कोई स्टूडेंट है तो उनसे साइंस का सवाल ना पूछें। आप समझ सकते हैं किस वे में वो बोले हैं ये चीज़।
नहीं, उपेंद्र कुशवाहा ये बात बोले हैं तो उपेंद्र कुशवाहा जी को भी यह संदेश होना चाहिए कि साइंस और कॉमर्स की बात नहीं है, यहाँ पीएचडी की बात है, और जो पीएचडी कर लिया है वो साइंस और कॉमर्स दोनों का सवाल जानता है।
जी। तो देख सकते हैं pawan singh जी के जो फैन फॉलोइंग्स हैं, जिन साथ रहने वाले जो लोग हैं, काफ़ी कॉन्फिडेंस में नज़र आ रहे हैं। pawan singh जी जीतेंगे और वो भी भारी मतों से जीतेंगे, कहीं ऐसा तो उम्मीद नहीं है ना?
ना, बिल्कुल भारी मतों से जीतेंगे। और जाकर हम लोग तीन चार दिन के बाद पूरे काराकाट में जब कंपेनिंग करेंगे तो पता चलेगा कि उस दिन जलवा क्या होता है।
आप लोग कब माहौल बनाने जा रहे हैं काराकाट लोकसभा क्षेत्र में?
तीन या चार दिन के बाद हम लोग वहीं शिफ्ट कर जाएंगे और वहाँ हम लोग अपना कंपेनिंग शुरू कर देंगे।
क्या नमस्कार, आप सभी देख रहे हैं टॉप टेन Bhojpuri और अभी हमारे साथ मौजूद हैं जयप्रकाश जिद्दी जी, जो कि pawan singh जी के खासे करीबी हैं और मंच उद्घोषक भी हैं और मंच के माध्यम से pawan singh जी के लिए काफ़ी माहौल बनाए हुए हैं। लेकिन चुनाव का दौर है, चुनाव में क्या कुछ माहौल बना पाएंगे, चलिए आज इनसे जानने की कोशिश करते हैं। और काराकाट से जब से ऐलान किए हैं pawan singh जी, वो सीट हॉट सीट के तौर पर बाहर बाहर आया है, क्योंकि इससे पहले उपेंद्र कुशवाहा जी और राजा राम सिंह जी के बीच फाइट था, लेकिन जैसे ही pawan singh जी ऐलान करते हैं वहाँ का माहौल चेंज हो जाता है। क्या कुछ माहौल है, क्यों काराकाट से चुनाव लड़ रहे हैं और माहौल वहाँ कैसे बना पाएंगे pawan singh, यही सब मुद्दाओं पर चर्चा होने वाली है। हमारे साथ अभी वीडियो में अंत तक बने रहें। सबसे पहले स्वागत है।
सबसे पहले टॉप टेन Bhojpuri जितने भी आपके दर्शक देख रहे हैं उनका स्वागत है, उनका अभिनंदन है, सादर आभार है।
pawan singh जी काराकाट चले गए, होम टाउन आरा है, आप भी इसी लोकसभा क्षेत्र के हैं, आरा लोकसभा क्षेत्र के, कैसा महसूस हो रहा है, क्या लग रहा है?
नहीं, हम खुद सरप्राइज हैं कि पवन जी ने काराकाट क्यों चूज किया। कहीं ना कहीं कोई स्पेशल बात होगी कि उन्होंने काराकाट चूज किया है, लेकिन जब वो काराकाट चूज कर लिए हैं, काराकाट से चुनाव लड़ना है, तो निश्चित रूप से पवन जी काराकाट से चुनाव जीतेंगे, चाहे उनके खिलाफ जो भी खड़ा हो।
कुछ लोग ये भी बता रहे हैं, सूत्रों के द्वारा ये भी पता चल रहा है कि pawan singh जी जो चुनाव वहाँ से लड़ रहे हैं वो एनडीए के खिलाफ जा रहा है उनके लिए, क्योंकि वहाँ से जो एनडीए के उम्मीदवार जो हैं वह उपेंद्र कुशवाहा जी, जो कि उनकी जो फैन फॉलोइंग्स है उस क्षेत्र में बहुत ज़्यादा है, जातिगत भी उनका प्रभाव है। तो क्या pawan singh जी उस प्रभाव पे भारी पड़ेंगे?
देखिए, जहाँ तक पवन जी की बात है तो पवन जी जातिगत प्रभाव से ऊपर के चीज़ हैं और उपेंद्र कुशवाहा जी का अगर वहाँ से फैन फ्लोइंग है भी तो हमें लगता है कि बिहार के किसी भी अगर सीट से चुनाव लड़ा जाता पवन जी के लिए तो बिल्कुल आसान होता।
तो क्या लग रहा है काराकाट जो क्षेत्र है वो आसान लग रहा है pawan singh जी के लिए, या फिर उपेंद्र कुशवाहा जी वहाँ बाजी पलट देंगे?
नहीं, ऐसा नहीं है। वहाँ फाइट तो होगी, इसमें कहीं से अगर जातिगत समीकरण के अनुसार देखें तो फाइट होगी, लेकिन pawan singh की फैन फ्लोइंग काराकाट में भी बहुत मजबूत है, इसमें से कहीं दो राय नहीं, और पवन जी चुनाव वहाँ से जीतेंगे।
आप लोग कब माहौल बनाने जा रहे हैं काराकाट लोकसभा क्षेत्र में?
तीन या चार दिन के बाद हम लोग वहीं शिफ्ट कर जाएंगे और वहाँ हम लोग अपना कैंपेनिंग शुरू कर देंगे।
क्या कुछ रणनीति रहेगी आप लोगों की वहाँ पे जाके जो जनता है उनको अप-, अपने तरफ आकर्षित करने की क्या रणनीति रहेगी आप लोगों की?
हम लोगों की रणनीति यही है कि आज की तारीख में जो सबसे पहले तो हमको ये लग रहा है कि हम एनडीए के खिलाफ ही जा रहे हैं, अगर निर्दलीय लड़ रहे हैं तो, तो एनडीए के खिलाफ अगर हम लोग जा रहे हैं, क्योंकि हम लोगों का सोच शुरू से एनडीए के पक्ष में रहा है, तो कहीं ना कहीं हम लोग किसी नए विजन के तहत वहाँ जाएंगे। और काराकाट के बारे में आपको भी पता है कि काराकाट आज भी बहुत पिछड़ा हुआ बेल्ट है, तो हम लोग नए विकास और वहाँ शिक्षा और स्वास्थ्य जो दो चीज़ है वहाँ का मुख्य मुद्दा, उसको लेके हम लोग जाएंगे।
अच्छा, pawan singh जी के बारे में जब बातें चलती हैं तो सबसे पहले उनका ससुराल के तरफ देखा जाता है कि बलिया से चुनाव लड़ेंगे pawan singh जी, क्योंकि सा-, दो कुछ दिन पहले सीट भी खाली थी, अभी हाल फिलहाल में शेखर जी को वहाँ से टिकट मिला है, लेकिन फिर उसके पहले आरा की बात चली थी, उसके बाद फिर छपरा का भी बात चला था, लेकिन इन सब चीज़ों से दूर जहाँ से लोग सोच भी नहीं पा रहे थे कि काराकाट जा पाएंगे नहीं जाएंगे, लोग सोच ही नहीं पा रहे थे, वहाँ से pawan singh जी का चुनाव लड़ने का क्या वजह है, क्या लगता है आपका, क्या मतलब है समझने का, क्या विचार कर रहे हैं आप?
नहीं, आ, हमें भी ये महसूस हो रहा था कि आरा तो नहीं, आरा तो हम शुरू से कह रहे थे कि आरा आर के सिंह के खिलाफ आर के सिंह का टिकट नहीं कटेगा। लेकिन हमें बहुत उम्मीद थी बलिया, बक्सर और छपरा, तीन। बलिया तो अभी कल परसों में अनाउंस हुआ है, नीरज शेखर जी को मिला है टिकट। तो हम भी अपेक्षा रख रहे थे कि बलिया से उन्हें टिकट मिलना चाहिए था, लेकिन पार्टी ने क्या सोचा, कैसे क्या डीलिंग हुई, नीरज शेखर जी को टिकट मिल गया, पवन जी को नहीं मिला।
अब देखिए, बात ऐसा है कि उपेंद्र कुशवाहा जी को इकलौता सीट मिला है काराकाट से एनडीए गठबंधन से, और उसी सीट पे pawan singh जी लड़ने आ जाते हैं, जिनकी की अच्छी पकड़ है समाज पे भी और अच्छी पकड़ है पूरे भोजपुर सुन, Bhojpuri सुनने वाले लोगों पर भी। तो फिर क्या ये साजिश नहीं हो सकता है कि उपेंद्र कुशवाहा जी को वो सीट हरवा दिया जाए, जिसके बाद से 25 में जो कि विधायकी का चुनाव है वहाँ पे वो किसी तरीके के अटकलें ना पैदा करें?
नहीं, ऐसा नहीं है। उपेंद्र कुशवाहा जी का इतिहास हमको लगता है राजनीतिक इतिहास बहुत गड़बड़ रहा है। कभी पार्टी बनाते हैं, कभी पार्टी मौर्य कर देते हैं, कभी पार्टी का छोड़ देते हैं, कभी सीट से समझौता करते हैं। तो उपेंद्र कुशवाहा के लिए सीट अगर पवन जी वहाँ से चुनाव लड़ रहे हैं तो बहुत मुश्किल है इस बार।
उपेंद्र कुशवाहा जी तो कहते हैं कि चलिए pawan singh जी अच्छा गाते हैं, सब कोई मानता है, जो कि Bhojpuri के स्टार हैं, पावर स्टार हैं, लेकिन कहा जाता है कि साइंस के स्टूडेंट से कॉमर्स का सवाल ना पूछें, या फिर कहा जाए कि कॉमर्स का कोई स्टूडेंट है तो उनसे साइंस का सवाल ना पूछें। आप समझ सकते हैं किस वे में वो बोले हैं ये चीज़।
नहीं, उपेंद्र कुशवाहा ये बात बोले हैं तो उपेंद्र कुशवाहा जी को भी यह संदेश होना चाहिए कि साइंस और कॉमर्स की बात नहीं है, यहाँ पीएचडी की बात है, और जो पीएचडी कर लिया है वो साइंस और कॉमर्स दोनों का सवाल जानता है।
जी। तो देख सकते हैं pawan singh जी के जो फैन फॉलोइंग्स हैं, जिन साथ रहने वाले जो लोग हैं, काफ़ी कॉन्फिडेंस में नज़र आ रहे हैं। pawan singh जी जीतेंगे और वो भी भारी मतों से जीतेंगे, कहीं ऐसा तो उम्मीद नहीं है ना?
ना, बिल्कुल भारी मतों से जीतेंगे। और जाकर हम लोग तीन चार दिन के बाद पूरे काराकाट में जब कंपेनिंग करेंगे तो पता चलेगा कि उस दिन जलवा क्या होता है। और जहाँ तक भीड़ जुटाने की बात है तो भीड़ जुटाने के लिए हम लोगों को बहुत मेहनत नहीं करना।
अब pawan singh से ज़्यादा भीड़ कौन जुटा सकता है?
वही ना, केवल हम लोगों को अपनी बात रख देनी है वहाँ। हम लोग अपनी बात रखेंगे और समाज के हर जाति मज़हब के लोग हमें वोट करेंगे। देखिए, कल से जब हुआ है, हमको लगता है काराकाट से मेरे पास लगभग सौ फ़ोन आया है। अभी तो हम फ़ोन उठाना भी बंद कर दिए, इसलिए कि अगर कोई भी अननोन नंबर आ रहा है तो ये समझ लीजिए काराकाट से ही है। जैसे फ़ोन उठाइए तुरंत वहाँ के लोग कहते हैं कि आप मेरे यहाँ आइए, आप मेरे यहाँ आइए। उसमें कुशवाहा बिरादरी भी है, यादव बिरादरी भी है, ठाकुर साहब लोग भी हैं और भी जाति के लोग हैं।
अच्छा, एक बात और जानना चाहेंगे, चुनाव में आप लोग माहौल बनाने जाइएगा, जनता के बीच जाइएगा, उनको अपने, अपनी बात रखिएगा, किस तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, मन में क्या चल रहा है?
नहीं, परेशानियों का सामना केवल इतना होगा जो मैं कंफर्म बता रहा हूँ कि हम लोगों को अपनी बात मजबूती से रखना है और हम लोग जब अपनी बात रखेंगे तो कोशिश करेंगे कि चुनाव जीतने के बाद उस बात पर अमल रहें और उसको कायम रखें।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और आप लोग जो भी देख रहे हैं, आप लोग को भी पहले तो आश्चर्य हुआ होगा कि pawan singh जी काराकाट से क्यों चुनाव लड़ने गए, तो आप लोग इस पूरे प्रकरण को किस तरीके से देखते हैं? जितना शुरू से चला आसनसोल, उसके बाद छपरा, बलिया, औरंगाबाद, कितना नाम खुल खुल के सामने आया, तो आप लोग किस तरीके से देखते हैं एक बार कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि क्या काराकाट से pawan singh जी का चुनाव लड़ना सही है या फिर कहीं और से लड़ते तो उससे बेहतर करते हैं। अंत में उन दर्शकों के लिए क्या कुछ कहिएगा जहां आप माहौल बनाने की तैयारी कर रहे हैं?
हम आएंगे, हम आएंगे तो तुम्हें मिलेंगे, हम आएंगे तो तुम्हें मिलेंगे, तुम्हें गले भी लगाएंगे। हम आएंगे तो तुम्हें मिलेंगे, तुम्हें गले भी लगाएंगे, देखेंगे तेरा जोर और अपना जोर भी आजमाएंगे।